अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और बेल आइकन को दबाएँ। दोस्तों, आज मैं आपको सूखे लाल मिर्च और लहसुन की बहुत ही टेस्टी जो है चटनी की रेसिपी बताऊंगी और ये बहुत अच्छी बनती है, आप काफ़ी दिनों तक इसे रख सकते हैं। सबसे पहले हमारी चटनी के मेन इंग्रेडिएंट्स ले लेते हैं। तो उसमें मैंने 30 ग्राम चिली ली है, यानी कि ड्राई चिली, और 100 ग्राम मैंने इसमें गार्लिक ले लिया है। अब हम पैन में ऑयल गर्म करेंगे। तो मैंने 2 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल लिया है और इसे हम अच्छे से गर्म कर देते हैं, नहीं तो फिर बाद में इसमें झाग आने लगते हैं। तो जैसे ये गर्म हो जाए इसमें हम हमारी ड्राई चिलीज़ डाल देते हैं। अब हमें इस ड्राई चिलीज़ को धीमी आंच पर अच्छे से फ्राई करना है। आंच को आप बिल्कुल धीमी रखिएगा और इसे हमें बराबर चलाते रहना है ताकि जो हमारी मिर्ची है वो अच्छे से चारों तरफ से सिक जाए। तो हमारा रोस्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर हम इसे चलाएंगे नहीं तो ये नीचे से जलने का डर रहता है। तो बिल्कुल मिर्ची जलनी नहीं चाहिए और इसका जो अंदर का नमी है वो पूरी तरह से जाए तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। तो आप देख सकते हैं कि हल्का सा हमारी मिर्ची का कलर भी चेंज होने लग गया है। तो हम, हम इसे निकाल लेते हैं। अब उसी तेल में हम लहसुन को भी फ्राई करेंगे। तो लहसुन को भी इसी तरह से हमें धीमी आंच पर बिल्कुल धीरे-धीरे चलाते रहना है और अच्छे से फ्राई करना है। तो हम लोग ये जो चटनी बना रहे हैं ये हमारा थोड़ा लंबे समय तक रह सके, इसलिए हम इसमें पानी का जो है क्वांटिटी है, जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल नहीं रखना चाहते। तो हमने मिर्ची को भी अच्छे से फ्राई किया, उसी तरह से हमको लहसुन को भी अच्छे से फ्राई करके उसका जो मॉइस्चर है वो पूरी तरह से निकालना है। तो उसके लिए हम धीरे-धीरे इसको फ्राई करते रहेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं अदरक का टुकड़ा। तो मैंने 2 इंच छोटा अदरक का टुकड़ा डाला है और हमने अदरक का टुकड़ा लहसुन के साथ में नहीं डाला क्योंकि पहले हल्का सा 2 मिनट तक हमने लहसुन को सौटे कर लिया, उसके बाद ही हम इसमें अदरक डाल रहे हैं। और जैसे अब इसमें और 2 मिनट तक इसे सौटे कर लें। अब हम इसमें डालेंगे 10 ग्राम इमली। तो मैंने इसमें इसके बीज हटा दिए हैं और अब हमें इसे इसके साथ ही फ्राई करना है ताकि जो इमली का मॉइस्चर है वो भी बिल्कुल चला जाना चाहिए, तो नमी नहीं रहनी चाहिए। तो हम इसे चलाते रहेंगे बीच बीच में। इमली डालने के बाद 1 मिनट तक सौटे किया है। अब हम इसमें जीरा डाल देते हैं। तो जीरा को भी अच्छे से मिक्स कर दें और उसे 30 सेकंड के लिए उसको सौटे कर देते हैं। जैसे ही हमारा जीरा सौटे हो जाए हम इसमें डाल देंगे हींग। तो मैंने इसमें 1 चम्मच हींग ली है। अब हम इसे 1 मिनट के लिए सौटे कर देंगे ताकि और अच्छे से हमारी जो इसमें जितना भी मॉइस्चर है या नमी बची है वो भी अच्छे से निकल जाए। अब इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम बिल्कुल धीमी आंच पे करेंगे। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम ठंडा करेंगे। तो जैसे ही ये हमारा हल्का सा ठंडा हो जाए, हम जो हमारी ड्राई मिर्ची थी रोस्ट की हुई उसके साथ इसे पीस कर पेस्ट बना लेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं कोर्स ग्राइंड हुआ है और इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं डाल रहे हैं। तो उसकी बजाय पानी पीसने के लिए हम इसमें तेल डाल रहे हैं। इसके लिए हमने स्मोक्ड ऑयल लिया है, यानी कि जो हमारा मस्टर्ड ऑयल है उसको हम गर्म करते हैं और जैसे उसमें से धुआं आने लगे हम उसको ऑफ़ कर देते हैं, फिर उसको ठंडा करके यूज़ किया है। अब हम इसे पीस लेते हैं और फिर से जितना आपको ज़रूरत है उतना तेल डाल के उसे दोबारा अच्छे से पीस लेते हैं। अच्छा सा जो हमारी चटनी है वो पीसे तब तक हमें इसे डालना है। और अब हम इसमें डाल देते हैं सॉल्ट। सॉल्ट डालने के बाद इसे एक बार और हम पीस लेते हैं। तो जितना आपको इसका मतलब, अ, फाइन पेस्ट चाहिए उस हिसाब से कर सकते हैं।
और आप देख सकते हैं कि हमारी chutney बिल्कुल तैयार है। ये बहुत अच्छी बनती है, आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखें। इसे काफ़ी लंबे समय तक आप रख सकते हैं और I am sure कि ये आपके खाने के टेस्ट को बहुत ही बढ़ा देगा, इसलिए आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखें और अपने व्यू शेयर करें।